Hello friends, welcome to my YouTube channel Banking Talk तो आज मैं बात करने वाला हूँ Axis Bank Young Bankers Program 2020 का जो registration date है उसके बारे में आगे बलने से पहले आगे बताने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नियू है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको notification के थुरू नियू अपडेट मिलते रहें तो friends, Axis Bank Young Bankers Program का जो registration date है वो close होने वाला है जो कि 31 March last date होगा ठीक है, may be due to coronavirus और जो lockdown चल रहा है, may be ये date extend हो सकता है बट अभी का update ये है कि 31 March को last date है तो अगर आपने registration नहीं किया है, form fill नहीं किया है, तो please form fill कर लिजे अगर आपको banking sector में जाना है तो साथ ही आपको बता दे friends, अगर आप Axis Bank application first time fill कर रहे है Axis Bank का, तो इसके उपर ही मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है तो step by step मैंने उसमें बताया है, आपको description में वीडियो का link मिल जाएगा अगर आपका graduation complete नहीं हुआ है, तो फिर आप इस form को fill नहीं कर सकते हैं हाँ, अगर आप final year में हैं, तो भी आप fill कर सकते हैं friends साथ ही, आपकी minimum age जो होनी चाहिए, वो 21 years होनी चाहिए और जैसा कि आपको पता है, ICICI Bank P.O. का exam हो गया है जिनका नहीं हुआ था, जिनको problem आ रही थी, तो उनका retest हुआ है तो अगर आपने submit कर दिया है, तो आप result के लिए wait कीजे within a week, या फिर हो सकता है, maybe 15 दिन लगेंगे, result out होने के लिए तो ऐसी कोई भी जानकारी अगर मुझे मिलती है, तो मैं आपको update कर दूँगा और friends आपको बता दूँ कि ICICI Bank, या Axis Bank, या HDFC Bank, किसी bank के अगर आपका कोई question है, ठीक है, तो आप वो मुझे से पूछ सकते हैं, आप comment section में comment भी कर सकते हैं, या कि मेरी mail ID पर आप मुझे mail भी कर सकते हैं तो I hope कि ये video आपको अच्छा लगा होगा, आगे इसी तरह से मैं आपको update करता रहूँगा, तो आगे update पाने के लिए आप please subscribe बटन को click कर दिए और bell icon को press कर दिए ताकि जैसे ही video upload हो, आपको notification को थूँप पता चल दा है, तो please like करें, share करें, comment करें and don't forget to subscribe, thank you